गाइस बेंगलोर वुमेन्स और साथ में मुंबई इंडियंस वुमेन्स के बीच डब्ल्यूपीएल का ELIMINATOR का अरुण जेटली स्टेडियम दिल्ली में खेला जाएगा। और गाइस देखो, हम सभी लोग देखते देखते क्या कि अब डब्ल्यूपीएल के बहुत ही करीब पहुंच चुके हैं, यानी डब्ल्यूपीएल का फर्स्ट ELIMINATOR के मुकाबला में आ चुके हैं। और हम सभी लोग का जो भी डब्ल्यूपीएल का पिछला मुकाबला गया, सभी मुकाबले में हम सभी लोग ने काफी अच्छा खासा प्रॉफिट बनाया हूं, काफी अच्छा खासा प्रॉफिट में रहा हूं। बट गाइस इस मुकाबला में मैं आपको एक एक प्लेयर्स के बारे में ऐसा एडवांस प्रेडिक्शन दूंगा, एक एक प्लेयर्स के बारे में ऐसे करके मैं आपको बताऊंगा कि इस मुकाबला में कौन सा खिलाड़ी चलेगा, कौन सा खिलाड़ी फ्लॉप जाएगा, एक एक चीज पूरी बारीकी से बताने वाला हूं। क्योंकि देखो ELIMINATOR का फर्स्ट मुकाबला और ELIMINATOR के फर्स्ट मुकाबला में सोच रहे हो ना भाई मेगा ग्रैंड लीग का टीम बनाना या आप सोच रहे हो स्मॉल लीग का टीम बनाना, तो ये वीडियो आपके लिए काफी ज्यादा इंपोर्टेंट होने वाला है। क्योंकि इस वीडियो में मैं सबसे पहले आपको जो बताऊंगा आज का पिच रिपोर्ट क्या रहेगा, दोनों टीम के बीच हेड टू हेड में क्या रिकॉर्ड है, उसके बाद प्लेइंग इलेवन टीम देखेंगे, फिर यहाँ पर से प्लेयर्स स्टैट्स, मैचअप्स और साथ में यहाँ पर से उसके बाद फाइनल डिसाइड करेंगे कि अपने टीम के लिए कौन कौन सा खिलाड़ी को अपने टीम में होना चाहिए, कौन कौन सा खिलाड़ी को अपनी टीम से ड्रॉप करना चाहिए। पूरा एक एक चीज मैं आपको पूरा बारीकी से बताऊंगा। और देखो मैं आपको बता दूं इस वीडियो में स्मॉल लीग का तो टीम बताऊंगा और खास करके हम लोग जानेंगे ग्रैंड लीग के ऊपर कि ग्रैंड लीग के टीम में कौन कौन सा खिलाड़ी इंपोर्टेंट होगा, ग्रैंड लीग की टीम के लिए अपने टीम में कैप्टन किसे बनाना है और वाइस कैप्टन का सिलेक्शन किसे करना, पूरी चीज बारीकी से बताने वाला हूं। और साथ में जो भाई वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर से ओपन कर लेना, क्योंकि आगे आईपीएल आने वाला है। और देखो आईपीएल से आईपीएल में क्या किया, आईपीएल में मैं जब भी मैं कोई नेक्स्ट टाइम वीडियो अपलोड करूंगा तो वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक जाएगा। डब्ल्यूपीएल में आप लोग बैक टू बैक विन किए और साथ साथ में सोच रहे हो ना भाई आईपीएल में भी बैक टू बैक विन करना, तो जो भाई चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर से ओपन कर देना। बात करते हैं, देखो इस वेन्यू पर टोटल जो मुकाबला खेला गया चौदह मुकाबला खेला जाएगा। मुकाबला जो खेला जाएगा अरुण जेटली स्टेडियम दिल्ली में ये मुकाबला को खेला जाएगा। बैटिंग फर्स्ट डाउन करने वाले टीम ने छह मुकाबला को विन किया, बैटिंग सेकेंड डाउन करने वाले टीम ने वेन्यू पर आठ मुकाबला को विन किया। यदि स्कोरिंग पैटर्न्स की बात करें तो एक सौ पचास रन का स्कोरिंग आठ बार है, एक सौ पचास और एक सौ उनहत्तर के बीच में दो बार स्कोरिंग है, एक सौ सत्तर और एक सौ नवासी के बीच में एक बार स्कोरिंग हुआ। अब देखते एक सौ नब्बे के ऊपर तो बड़े आसानी तरीके से तीन बार स्कोरिंग हुआ। आगे जो मैं आपको बताऊंगा क्या इस वेन्यू पर एक सौ नब्बे के ऊपर इस मुकाबला में स्कोरिंग देखने को मिलेगा या कितना स्कोरिंग देखने को मिलेगा, आगे आगे मैं आपको पूरी बारीकी से बताऊंगा। जो कि इस वेन्यू पर रिसेंट मुकाबला खेला गया, इससे आपको क्लियरली पता लग जाएगा कि कौन टीम फर्स्ट डाउन बैटिंग करेगा तो कितना स्कोरिंग देखने को मिलेगा, कौन सा टीम सेकंड डाउन बैटिंग करेगा तो कितना स्कोरिंग देखने को मिलेगा। एवरेज स्कोर काफी अच्छा खासा एवरेज स्कोर है, एक सौ बावन का एवरेज स्कोर रहने वाला है। यदि पिछले दस मैच में देखते तो इस वेन्यू पर कुल जो पेसर्स बॉलर्स को विकेट मिला चौवन विकेट मिला। स्पिनर्स बॉलर्स की बात करते हैं तो उनसठ विकेट स्पिनर्स बॉलर्स निकाल करके गया।
अब देखो रिसेंट जो मुकाबला खेला गया इस वेन्यू पर, इससे आपको ये क्लियरली पता लग जाएगा कि कितना स्कोरिंग देखने को मिल सकता है, कितना पेसर्स बॉलर्स विकेट निकाल करके जाएगा और कितना स्पिनर्स बॉलर्स विकेट निकाल करके जाएगा। पिछला जो मुकाबला खेला गया, पिछला मुकाबला की बात करें तो गुजरात वुमेन्स और साथ में यहाँ पर से दिल्ली कैपिटल्स वुमेन्स के बीच मुकाबला खेला गया, जिसमें गुजरात वुमेन्स टीम ने पूरे बीस ओवर में नौ विकेट पर एक सौ छब्बीस रन का स्कोरिंग किया। वही चेस करते हुए दिल्ली कैपिटल्स वुमेन्स टीम ने मुकाबला को विन किया। फर्स्ट और सेकंड इनिंग मिलाकर के पेसर्स बॉलर्स को चार विकेट, स्पिनर्स बॉलर्स को पांच विकेट मिला। एमआई वुमेन्स और साथ में यहाँ पर से आरसीबी वुमेन्स के बीच मुकाबला खेला गया। अब देखो पिछला जो सेम इसी वेन्यू पर मुकाबला खेला गया, जिसमें एमआई टीम की स्कोरिंग की बात करोगे तो उन्नीस ओवर में दस विकेट पर देखते तो एक सौ तेरह रन का स्कोरिंग किया। वही चेस करते हुए आरसीबी टीम ने यह बड़े आसानी तरीके से मुकाबला को विन किया, जिसके बदौलत क्या है कि भाई इस एलिमिनेटर का मुकाबला खेलते हुए दिखाई दे रहा है आरसीबी वुमेन्स टीम। अब देखो इस वेन्यू पर रन की बात करोगे तो रन की चांसेस आप ये बोल सकते हो M I women's first down batting करेगा तो आपको काफी अच्छा खासा रन देखने को मिलेगा। पिछले मैच में क्या हुआ कि भाई बोल सकते हो कि एमआई वुमेन्स टीम इस मैच पर कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं किया, बट दोनों टीम के बीच मैच हो आपको हेड टू हेड दिखाऊंगा ना, उससे आप लोग जान जाओगे कि इस मुकाबला को कौन सा टीम विन करेगा। वैसे पिछला मुकाबला पिछला मुकाबला हराते हुए दिख रहा है आरसीबी आरसीबी टीम एमआई को। अब इसमें पेसर्स बॉलर्स को फर्स्ट और सेकंड इनिंग में दोनों मिलाकर के नौ विकेट, पेसर्स बॉलर्स को, स्पिनर्स बॉलर्स को ओनली चार विकेट मिला। अब पिछले दो तीन मुकाबला में देखा जाए तो पेसर्स बॉलर्स काफी अच्छा खासा विकेट निकाला, जैसे यहाँ पर से नौ विकेट और चार विकेट पेसर्स बॉलर्स को, फिर देखोगे तो चार जो विकेट मिला हुआ पेसर्स बॉलर्स को चार विकेट मिला। अब दोनों टीम के बीच हेड टू हेड में आ जाते हैं तो दोनों टीम के बीच मुकाबला खेला गया, चार मुकाबला खेला गया, जिसमें तीन मुकाबला जो विन किया मुंबई इंडियंस वुमेन्स टीम ने तीन मुकाबला को विन किया, तो पिछला मुकाबला वही विन करते हुए आ रहा है मुंबई इंडियंस वुमेन्स के सामने आरसीबी टीम। अब पिछले पांच मैच में देखते हैं मुंबई इंडियंस वुमेन्स का, तो पिछले पांच मैच में पिछला मैच लॉस्ट किया, फिर पिछला मैच हारते हुए आ रहा, फिर विन विन लॉस्ट, फिर यहां पर से विन किया। वही बात करें आरसीबी वुमेन्स का, तो पिछला मैच विन किया, लॉस्ट, फिर यहां पर से लॉस्ट विन, फिर यहां पर से लॉस्ट करते हुए दिख रहा। बट आप लोग इस तरीका से कॉम्बिनेशन बनाओगे अपनी टीम में, इस तरीका से खिलाड़ियों का चयन करोगे, आपके मन में ये चल रहा होगा कि मैं जो अपने टीम में अधिक से अधिक खिलाड़ियों को लेकर के जाऊंगा, मेरा टीम का जो कॉम्बिनेशन होना चाहिए वह पांच या छह खिलाड़ी आप कोशिश करोगे आरसीबी वुमेन्स की तरफ से सिलेक्ट करना, या आप यहां पर से पांच खिलाड़ी ये सोचोगे कि भाई मुंबई इंडियंस वुमेन्स की तरफ से लेकर के चले। बट टीम का कॉम्बिनेशन क्या रहेगा, एक एक चीज मैं आपको बताऊंगा। हेड टू हेड में क्या रिकॉर्ड है, कौन सा प्लेयर्स को अपनी टीम में लेकर के चलेंगे, बैन पर क्या कौन क्या रिकॉर्ड है, कौन सा प्लेयर्स को अपने टीम में होना चाहिए, रिसेंट फॉर्म क्या है, उसके बाद डिसाइड करेंगे कि अपनी टीम में कौन सा खिलाड़ी को होना चाहिए, कौन सा खिलाड़ी को अपनी टीम से ड्रॉप करना चाहिए। अब देखो सबसे पहले जानेंगे मुंबई इंडियंस वुमेन्स की तरफ से playing eleven team. Mumbai Indians women's की प्लेइंग इलेवन टीम में देखते हैं तो इस मैच में देखो सबसे पहले आपको यास्तिका भाटिया और साथ में हैली मैथ्यूज, ये दोनों खिलाड़ी आपको ओपनिंग करते हुए दिखाई देगी। फिर यहाँ पर से नेट साइबर ब्रंट आ जाती है, हरमनप्रीत कौर हो गई, एमेलिया कौर आ जाती है, पूजा वस्त्राकर हो गई, अमजाद कौर हो गई, उसके बाद यहाँ पर से संजीवन साजना आ जाती है, उमर जाई काजी हो गई, समनी इसमें लोग साइका इसाक, जो कि कुछ इस प्रकार से मुंबई इंडियंस का ये प्लेइंग इलेवन टीम रहेगा। अब मुंबई इंडियंस की तरफ से ये प्लेइंग इलेवन टीम में देख लेते हैं कौन सा बॉलर से स्टार्टिंग ओवर और साथ में कौन सा बॉलर डेथ ओवर में बॉलिंग करने वाला है। तो भाई एक एक चीज मैं आपको पूरा बारीकी से बताते चलता हूं, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, क्योंकि देखो जो भाई वीडियो छोड़ करके भाग जाता है ना भाई, हर हमेशा लॉस में अक्सर वही लोग जाता है। जो वीडियो को पूरा देख लेता है एक एक चीज पता लग जाता है कि भाई कौन सा खिलाड़ी को लेकर के चलेंगे, कौन सा खिलाड़ी को अपनी टीम से ड्रॉप करेंगे। तो पूरी चीज मैं आपको पूरा बारीकी से बताने वाला हूं, तो भाई वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, वीडियो को पूरा देख लेना। और साथ में एक इंपॉर्टेंट बात बता देता हूं, जो भाई अभी तक के आपने हमारे टेलीग्राम चैनल को नहीं ज्वाइन किया हो, टेलीग्राम चैनल को जरूर से ज्वाइन कर लेना, क्योंकि टॉस होने के बाद जो मेरा फाइनल टीम बनता वह टेलीग्राम चैनल पर ही बनता है। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और कमेंट बॉक्स में जाओगे तो टॉप पर पिन कर जाओ, जहां से आप क्या कर सकते हो, बड़े आसानी तरीका से आप लोग मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। तो फटाफट से ज्वाइन कर लेना, आगे I P L आने वाला। और साथ में देखो जो भाई डब्ल्यू पी एल में ज्वाइन करके रखा, बैक टू बैक विन किया, तो आप भाई विन करने में पीछे रह गए हो ना, तो सबसे पहले टेलीग्राम चैनल को जरूर से ज्वाइन कर देना। लिंक बता दिया डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। अब देखो स्टार्टिंग ओवर और साथ में डेथ ओवर की बात करते हैं, तो स्टार्टिंग ओवर में बॉलिंग करते हुए आपको दिखाई देगी हैली मैथ्यूज, फिर यहाँ पर से शबनीम शाकिल आ जाती है, Nat Sciver Brunt. Death over की बात करें तो डेथ ओवर में बॉलिंग करते हुए दिखाई देगी Hayley Matthews, Nat Sciver Brunt, उसके बाद यहाँ पर से एस स्लैम। जैसे यहाँ पर से देखोगे प्रॉपर रूप से जो बॉलर्स स्टार्टिंग ओवर में बॉलिंग करेगा मुंबई इंडियंस वुमेन्स की तरफ से, वही बॉलर्स आपको डेथ ओवर में भी बॉलिंग करते हुए दिखाई देगा। अब देखो तीन बॉलर्स जो कि प्रॉपर चार ओवर बॉलिंग करेगा, बट यहाँ पर से बचता आठ ओवर, आठ ओवर में कौन सा बॉलर से कितना ओवर बॉलिंग करेगा, ये सभी ये तीन बॉलर्स तो आपको प्रॉपर रूप से चार ओवर बॉलिंग करते हुए दिखाई देगा। आगे मैं आपको बता दूंगा कौन सा बॉलर से स्टार्टिंग डेथ ओवर में मौका मिलता है। देखो ऐसा भी बॉलर्स आपको देखने को मिलेगा जो आपको बीस बास में बॉलिंग करते हुए दिख सकता है बीस के ओवर में। सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पर से हम लोग किसका, सबसे पहले Yastika Bhatia, left hand batting style recent form में देखते हैं, उनचास नौ छह इकतीस छब्बीस सात, हेड टू हेड में तीन मुकाबला चौरासी रन सत्ताईस का एवरेज है। यदि बैन पर आ जाते हैं तो तीन मुकाबला चौसठ रन और इक्कीस का एवरेज है। डब्ल्यूपीएल में बात करें तो डब्ल्यूपीएल में तेईस के एवरेज से रन बनाते हुए देख रहे हैं, बट यास्तिका भाटिया के अकॉर्डिंग आ जाओ तो सिलेक्शन परसेंटेज की बात करें तो बहुत कम लोग ये अपनी टीम में लेकर के चला। मेगा ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन के लिए इंपोर्टेंट पिक होगा, मेगा ग्रैंड लीग के टीम में लेकर के जा सकते हो, सबसे अलग और सबसे डिफरेंट खिलाड़ी होने वाला। बात करोगे हैली मैथ्यूज का, जो कि प्रॉपर आपको चार ओवर बॉलिंग करेगी। साथ में यहाँ पर से पिछले कुछ कुछ मैचों में देखा जाए तो इस पर इस बैनों पर देखो पेसर्स बॉलर्स काफी ज्यादा विकेट निकालते हुए दिखाई देता है। लेकिन बात करते हैं हैली मैथ्यूज, इनका बॉलिंग स्टाइल की बात करोगे तो right arm off break bowling करती है, right hand batting batting style है। पिछले कुछ मुकाबला से देखते हैं तो ज्यादा कुछ विकेट नहीं मिला है, एक विकेट एक विकेट, तीन मुकाबला में चार मुकाबला में देखते हैं कंटिन्यू एक एक विकेट मिला। रन की बात करें तो अठारह छब्बीस अठारह चार उनतीस रन का स्कोरिंग है। हेड टू हेड में चार मुकाबला एक सौ तिरपन रन इक्यावन का एवरेज है, चार विकेट है। यदि हेड टू हेड में बात करोगे तो काफी अच्छा खासा रन बनाते हुए दिख जाते हैं आर सी बी वुमेन्स के सामने। बैनों पर आ जाते हैं तो बैनों पर सात मुकाबला सतहत्तर रन उन्नीस का एवरेज है, ओनली चार विकेट निकाले।
लेकिन बैनू पर बात करोगे तो चार के चार मुकाबला में देखते तो फ्लॉप होते हुए दिखाई दे रहे, बट हैली मैथ्यूज को टीम में लेकर के चलना, टीम से बिल्कुल भी ड्रॉ मत करना क्योंकि बॉलिंग और साथ में बैटिंग दोनों करते हुए दिखाई देगी। Nat Sciver Brunt right hand batting style, right arm medium bowling करती है। रिसेंट फॉर्म में दस रन एक विकेट दो रन जीरो विकेट, पैंतालीस रन दो wicket zero run zero wicket, सत्ताईस रन फिर यहाँ पर से दो विकेट निकालिए। हेड टू हेड में चार मुकाबला एक सौ पांच रन पैंतीस का एवरेज है और साथ में सात विकेट निकालिए। काफी अच्छा खासा विकेट निकालते हुए दिखाई दे रहे। बैन पर आ जाते हैं तो बैन पर चार मुकाबला पंद्रह का एवरेज है और साथ में तीन विकेट निकालिए। कैप्टनसी और साथ में वाइस कैप्टनसी के अकॉर्डिंग मोस्ट पिक रहेगा अपनी टीम के लिए, कैप्टन और वाइस कैप्टन बना करके जा सकते हो। स्मॉल लीग और साथ में ग्रैंड लीग दोनों के टीम में लेकर के चलना। Harmanpreet Kaur right hand batting style है। रिसेंट फॉर्म में पिछले मुकाबला में पचानवे, फिर यहाँ पर से देखते हैं तैंतीस छह छियालीस पचपन रन का स्कोरिंग है। हेड टू हेड में दो मुकाबला दो एवरेज की बात करें तो देख लो भाई इनका एवरेज कुछ खास नहीं, बट रिसेंट फॉर्म जिस प्रकार का काफी इंपॉर्टेंट खिलाड़ी होने वाला। बैनू के अकॉर्डिंग देखते हैं तो बैनू पर चार मुकाबला एक सौ चौंतीस रन चौवालीस का एवरेज है। डब्ल्यूपीएल में पंद्रह मुकाबला पांच सौ सोलह रन और साथ में यहाँ पर से छियालीस के एवरेज से रन बना रहे, लेकिन अपने टीम में तो लेकर के चलना। लेकिन आरसीबी वुमेन्स के सामने दो मुकाबला के लिए ओनली दो रन बनाए, एवरेज ओनली एक का है। तो ये चीज आप लोग ध्यान में लेकर के चलना है जब भी अपनी टीम में तो पिक करते हो, बट बहुत सारा लोग कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी बनाने के अकॉर्डिंग जाता है हरमनप्रीत कौर के अगेंस्ट। अब देखो अमेलिया केर की बात करें, right hand batting style, right arm medium bowling करती है। रिसेंट फॉर्म में दो रन जीरो विकेट, बारह रन जीरो विकेट, उनचालीस रन जीरो विकेट, सत्रह run zero wicket. Head to head में चार मुकाबला तिहत्तर रन अठारह के एवरेज से पांच विकेट निकाले। बैन पर चार मुकाबला सत्तर रन तेईस का एवरेज है, जीरो विकेट निकालिए। बैन पर एक भी विकेट नहीं। डब्ल्यूपीएल में अठारह मुकाबला सैंतीस का एवरेज है और साथ में इक्कीस विकेट निकाली। Pooja Vastrakar right hand batting style, right arm medium bowling करती है। रिसेंट फॉर्म में जीरो विकेट, एक विकेट, एक विकेट, एक विकेट, फिर यहाँ पर से दो विकेट है। हेड टू हेड में चार मुकाबला तीन विकेट, बैन पर चार मुकाबला तीन विकेट, डब्ल्यूपीएल में ग्यारह मुकाबला खेल के सात विकेट निकाले। तो Pooja Vastrakar right arm medium bowling करती है, तो मेगा ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन के ऊपर इंपोर्टेंट खिलाड़ी हुआ, मेगा ग्रैंड लीग के टीम में लेकर के चलना। जैसे देखो आप तीन से चार टीम क्रिएट करते हो तो एक दो टीम में पूजा वस्त्राकर को पिक करके जा सकते हो, क्योंकि मैंने आपको बैन पर बताया पिछले कुछ मैचों से काफी ज्यादा एडवांटेज क्या रहता है, पेसर्स बॉलर्स विकेट निकालते हुए दिख रहा है। तो ऐसे में पूजा वस्त्राकर सबसे अलग और सबसे यूनिक खिलाड़ी हो सकता है मेगा ग्रैंड लीग के टीम में। अब बात करेंगे अगला प्लेयर्स आ जाती है Amanjot Kaur, right hand batting style, right arm medium bowling करती है, बट देखो यहाँ पर से बॉलिंग करते हुए नहीं दिखाई देगी। रिसेंट फॉर्म में चार डीएनबी बैटिंग का भी मौका नहीं मिलता है, फिर यहाँ पर से बयालीस डीएनबी। हेड टू हेड में तीन मुकाबला चार रन एवरेज ओनली चार का है। बैन पर चार मुकाबला तिरपन रन सत्रह का एवरेज है। अगला प्लेयर्स की बात करें S Sajana, right hand batting style, right arm off break bowling करती है। रिसेंट फॉर्म में एक विकेट बाईस रन, एक विकेट चौबीस रन, फिर यहाँ पर से चार रन का स्कोरिंग। हेड टू हेड में दो मुकाबला तीस रन तीस का एवरेज है। बैन पर आ जाते हैं तो बैन पर चार मुकाबला छिहत्तर रन छिहत्तर का एवरेज है और साथ में यहाँ पर से दो विकेट निकाली है। डब्ल्यूपीएल में पांच मुकाबला छियासी रन और साथ में यहाँ पर से तैंतालीस के एवरेज से रन बना रही है। अगला प्लेयर्स की बात करें, अगला प्लेयर्स आ जाती है यहाँ पर से उमर अगला प्लेयर्स एच एच काजी आ जाती है, right hand batting style, recent form में चार, डीएनबी डीएनबी छह, डीएनबी हेड टू हेड में तीन मुकाबला चार रन चार का एवरेज है। डब्ल्यूपीएल में चार मुकाबला दस रन पांच का एवरेज है। डब्ल्यूपीएल में पांच मुकाबला अट्ठारह रन छह का एवरेज है। अगला प्लेयर्स की बात करें तो अगला प्लेयर्स आ जाते हैं Shabnim Ismail, right arm fast medium bowling style, pacers bowler से टीम में पिक कर लेना। मेगा ग्रैंड लीग के लिए इंपोर्टेंट खिलाड़ी होगा। जीएल की टीम से बिल्कुल भी ड्रॉ मत करना क्योंकि कंटिन्यू देखो एक एक विकेट निकालते हुए दिखाई दे रही है। अब देखो यहाँ पर से एक मैच में तीन विकेट भी मिला, तो ऐसे खिलाड़ी सबसे अलग और सबसे यूनिक खिलाड़ी हो सकता है मेगा ग्रैंड लीग के टीम में, तो टीम में लेकर के चलना। वैसे मैं आपको सजेशन कर रहा हूँ, बाकी जो आपका मन करे आप अपने अनुसार भी कर सकते हो, लेकिन मेगा ग्रैंड लीग में सबसे अलग और सबसे यूनिक खिलाड़ी यही सब खिलाड़ी आता है जिससे आप अपने टीम में लेकर के चलते हो तो मेगा ग्रैंड लीग में अच्छे रैंक ला सकते हो। बैनू हेड टू हेड में एक मुकाबला एक विकेट, बैनू पर देख लो चार मुकाबला और बैनू पर भी चार विकेट है। डब्ल्यूपीएल में नौ मुकाबला खेल के ग्यारह विकेट निकाली है। अगला प्लेयर्स की बात करें, अगला प्लेयर्स आ जाते हैं Saika Ishaque, slow left arm orthodox bowling style, पिछले मुकाबला में विकेट लेस रही है, दो विकेट तीन विकेट एक विकेट एक विकेट। हेड टू हेड में चार मुकाबला चार विकेट, बैन पर चार मुकाबला छह विकेट, डब्ल्यूपीएल में अट्ठारह मुकाबला बाईस विकेट। स्पिनर्स बॉलर से टीम में लेकर के चलना, रिसेंट फॉर्म काफी अच्छा खासा। आगे बढ़ते हैं। अब देखो यहाँ पर से हम लोग बात करेंगे सबसे पहले इसका बेंगलोर बेंगलोर की तरफ से प्लेइंग इलेवन टीम देख लेते हैं। तो बेंगलोर वुमेन्स की तरफ से प्लेइंग इलेवन टीम में बात करें तो इस मैच में देखो आपको स्मृति मंधाना और साथ में सोफी डिवाइन, ये दोनों खिलाड़ी ओपनिंग करते हुए दिखाई देगी। फिर यहाँ पर से एस मेघाना, एलिस कैप एलिस कैप्सी आ जाती है, ऋचा घोष, जॉर्जिया बेयर हम हो गए। फिर यहाँ पर से फोबी मोनी लेक्स आ जाती है, श्रेयंका पाटिल। अगला प्लेयर्स आ जाती है शारदा, फिर यहाँ पर से आशा शोभाना हो गई, फिर रेणुका सिंह ठाकुर, जो कि कुछ इस प्रकार से बेंगलोर वुमेन्स की तरफ से ये प्लेइंग इलेवन टीम रहेगा। अब बेंगलोर वुमेन्स की तरफ से ये देखते हैं सबसे पहले कौन सा बॉलर से स्टार्टिंग ओवर और साथ में कौन सा बॉलर से डेथ ओवर में बॉलिंग करते हुए दिखाई देगा। स्टार्टिंग ओवर की बात करें तो स्टार्टिंग ओवर में आपको बॉलिंग करते हुए दिखाई देगा यहाँ पर से शारदा, रेणुका सिंह ठाकुर, उसके बाद फोबी मोनीलैक्स, जो कि प्रॉपर रूप से चार ओवर चार ओवर बॉलिंग करते हुए दिखाई देगी ये तीन बॉलर्स। डेथ ओवर में बात करते हैं तो डेथ ओवर में शारदा आ जाती है, रेणुका सिंह ठाकुर और साथ में यहाँ पर से फोबी मोनीलैक्स, जो कि कुछ इस प्रकार से बॉलर्स स्टार्टिंग ओवर और साथ में डेथ ओवर में बॉलिंग करते हुए दिखाई देगी आरसीबी वुमेन्स की तरफ से जो भी बॉलर्स होगा। अब चलो यहाँ पर से एक एक बॉलर्स के बारे में, एक एक खिलाड़ी के बारे में जान लेते हैं कौन कौन सा खिलाड़ी इंपोर्टेंट होगा। तो सबसे पहले बात करेंगे स्मृति मंधाना का। Left hand batting style, recent form में ग्यारह पांच चौबीस अस्सी नौ, हेड टू हेड में चार मुकाबला सड़सठ रन सोलह का एवरेज है। बैनू पर आ जाता है तीन मुकाबला चालीस रन और तेरह का एवरेज है। डब्ल्यूपीएल में सोलह मुकाबला चार सौ आठ रन पच्चीस का एवरेज है। अगला प्लेयर्स की बात करें तो अगला प्लेयर्स आ जाते हैं S Devine, right hand batting style, right arm medium bowling करती है, पेसर्स बॉलर्स के लिए काफी ज्यादा एडवांटेज रहता है। तो इस वैन्यू पर दो विकेट तो आपको बड़े आसानी तरीका से ये खिलाड़ी निकालते हुए दिखाई देगी। लेकिन बैटिंग से बात करें तो रिसेंट फॉर्म में इनका बैटिंग से कुछ खास नहीं चला। रिसेंट फॉर्म में देख लो तो रिसेंट फॉर्म में चार रन एक विकेट, छह रन तेईस रन जीरो विकेट, दो रन, फिर यहाँ पर से दो विकेट, नौ रन और साथ में एक विकेट निकाले। यदि रन की बात करते हैं तो पिछले पांच मुकाबला में एक भी मुकाबला में चालीस प्लस रन का स्कोरिंग देखने को नहीं मिला। लेकिन टीम में लेकर के चलना, वैसे कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के अकॉर्डिंग मेगा ग्रैंड लीग के ऊपर बात करो तो उतना कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं होगा कैप्टन और वाइस कैप्टन के लिए। स्मॉल लीग में कैप्टन और वाइस कैप्टन बना करके जा सकते हो। हेड टू हेड में चार मुकाबला और साथ में उनतीस रन सात का एवरेज से दो विकेट निकाली है। बैन पर बात करते हैं तीन मुकाबला तिरपन रन सत्ताईस का एवरेज है और साथ में यहाँ पर से एक विकेट निकाली है। अगला प्लेयर्स की बात करें, अगला प्लेयर्स आ जाती है S Meghana. Batting style right hand batting करती है। रिसेंट फॉर्म में चार अट्ठाईस ग्यारह छत्तीस छत्तीस रन का स्कोरिंग। हेड टू हेड में तीन मुकाबला उनतीस रन ओनली नौ का एवरेज है। बैन पर एक मुकाबला चार रन चार का एवरेज है। डब्ल्यू पी एल में बारह मुकाबला दो सौ उनचास रन और साथ में यहाँ पर से ग्यारह का एवरेज है। Ellyse Perry right hand batting style और साथ में right arm fast medium bowling करती है, जो कि पिछले मुकाबला में सेम इसी बैनर पर मुंबई इंडियंस के सामने ये खिलाड़ी छह विकेट निकाली है। देखो पिछले मुकाबला में चालीस रन और साथ में छह विकेट, उनचास रन, चौबीस रन, अंठावन रन, फिर यहाँ पर से चौवालीस रन का स्कोरिंग है। कंटिन्यू रन की बात करूँ तो कंटिन्यू रन बना रहे, लेकिन पिछले मुकाबला में इनको बॉलिंग का भी मौका मिला और जब और जब भाई बॉलिंग का मौका मिला तो कुल इस वेन्यू पर छह विकेट निकाली। हेड टू हेड में देख लेते हैं तो चार मुकाबला छियासी रन तैंतालीस का एवरेज है, सात विकेट है। बैन पर तीन मुकाबला एक सौ तेरह रन छप्पन का एवरेज रहता है बैन पर और साथ में छह विकेट भी निकाली है। तो कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के लिए मोस्ट पिक रहेगा, कैप्टन और साथ में वाइस कैप्टन बना करके जा सकते हो। अगला प्लेयर्स की बात करें तो अगला प्लेयर्स आ जाते हैं यहाँ पर से Phoebe Molineux, left hand batting style, slow left arm off break bowling करती है। रिसेंट फॉर्म में एक विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट, दो विकेट, फिर यहाँ पर से जीरो विकेट। हेड टू हेड में दो मुकाबला एक विकेट, बैन पर तीन मुकाबला दो विकेट निकाली है। डब्ल्यू पी एल में आठ मुकाबला है, आठ विकेट है। Shreyanka Patil right arm off break bowling style, recent form में एक विकेट, चार विकेट, एक विकेट, एक विकेट। हेड टू हेड में चार मुकाबला तीन विकेट, बैन पर दो मुकाबला पांच विकेट निकाले। बैन पर काफी अच्छा खासा विकेट निकालते हुए दिख रहे। पिछले मुकाबला में भी एक विकेट मिला, उससे पिछले मुकाबला में देखते तो चार विकेट निकाले। तो देखो श्रेयंका पाटिल को टीम में लेकर के चलना, मेगा ग्रैंड लीग में सबसे अलग और सबसे यूनिक वाइस कैप्टन अपने टीम में पिक करके जा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, इंपॉर्टेंट खिलाड़ी रहने वाला। अगला प्लेयर्स की बात करें, अगला प्लेयर्स आ जाती है शारदा। बात करें right hand medium bowling style, recent form में पिछले दो मुकाबला में जीरो जीरो विकेट है। हेड टू हेड में एक मुकाबला जीरो विकेट, बैन पर दो मुकाबला और साथ में जीरो विकेट, डब्ल्यू पी एल में दो मुकाबला और जीरो विकेट निकाली है। Asha Sobhana L B leg break bowling style, recent form में एक विकेट, एक विकेट, जीरो विकेट, दो विकेट, फिर यहाँ पर से जीरो विकेट निकाली है। हेड टू हेड में दो मुकाबला एक विकेट, बैन पर तीन मुकाबला और साथ में यहाँ पर से दो विकेट निकाली है। अगला प्लेयर्स की बात करें, अगला प्लेयर्स आ जाती है रेणुका सिंह ठाकुर, जो कि पिछले पांच के पांच मुकाबला में देखोगे तो भाई ये ऐसे खिलाड़ी विकेट लेस गई है, एक भी विकेट नहीं मिला। हेड टू हेड में तीन मुकाबला जीरो विकेट, बैन पर भी तीन मुकाबला जीरो विकेट, डब्ल्यू पी एल में चौदह मुकाबला खेल के ओनली तीन विकेट निकाली है। अब यहाँ पर से सबसे पहले देखेंगे इस मैच के लिए कौन कौन सा अपने टीम के लिए की प्लेयर्स हो सकता।
की प्लेयर्स की बात करोगे तो मैं आपको बोलूंगा की प्लेयर्स इस मैच के लिए Hayley Matthews, Nat Sciver Brunt, Amelia Kerr, Smriti Mandhana, Sophie Devine, Ellyse Perry और साथ में हरमनप्रीत कौर, जो कि इस मैच के लिए की प्लेयर्स रहने वाला। कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी का सेफ ऑप्शन के अकॉर्डिंग आ जाते हैं तो हैली मैथ्यूज को कैप्टन और वाइस कैप्टन बना करके जा सकते हो। नेट साइबर ब्रंट और साथ में एलिस एलिस पेरी को अपने टीम के लिए कैप्टन और वाइस कैप्टन बना करके जा सकते हो। ट्रम्प कार्ड प्लेयर्स की बात करो तो मैंने आपको बताया था आशा शोभाना, जो कि मेगा ग्रैंड लीग के लिए ट्रम्प कार्ड प्लेयर्स रहेगा। पूजा वस्त्राकर आ जाती है, फिर यहाँ पर से साइका इसाक, ये तीन खिलाड़ी ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी रहने वाली है। अब सबसे पहले देखते हैं प्लेयर्स बैटल। प्लेयर्स बैटल में बात करेंगे मुंबई इंडियंस वुमेन्स की तरफ से। सबसे पहले यहाँ पर से यास्तिका भाटिया का सोफी डिवाइन के सामने तिहत्तर बॉल नौ रन एक बार विकेट फेंकिए। श्रेयंका पाटिल के सामने दस बॉल ग्यारह रन एक बार विकेट। नेट साइबर ब्रंट की बात करते हैं तो जॉर्जिया वेयरम के सामने तीस बॉल बीस रन चार बार विकेट। सोफी डिवाइन के सामने चौवालीस बॉल चौवन रन दो बार विकेट। एलिस पेरी का देख लेते हो तो एलिस पेरी के सामने सत्ताईस बॉल तैंतीस रन और साथ में दो बार विकेट फेंके। अगला प्लेयर सैली मैथ्यूज आ जाते हैं, श्रेयंका पाटिल के सामने चौबीस बॉल पैंतीस रन दो बार विकेट। रेणुका सिंह ठाकुर के सामने सैंतालीस बॉल छियालीस रन एक बार विकेट फेंकिए। सोफी डिवाइन के सामने अंठावन बॉल सत्तर रन दो बार विकेट। अब बात करते हैं हरमनप्रीत कौर का, तो जॉर्जिया वेयरहम के सामने इक्कीस बॉल उनतीस रन एक बार विकेट फेंकिए। एलिस पेरी के सामने अट्ठाईस बॉल सैंतीस रन और साथ में यहाँ पर से दो बार विकेट फेंकिए। अब प्लेयर्स बैटल देख लेते हैं आर सी बी वुमेन्स का प्लेयर्स बैटल। तो स्मृति मंधाना का देख ले तो सबसे पहले यहाँ पर से नेट साइबर ब्रंट के सामने पचास बॉल उनसठ रन चार बार विकेट फेंकिए। तो ये चीज ध्यान में लेकर के चला, मैं प्लेयर्स बैटल क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि जब भी आप टीम का कॉम्बिनेशन बनाओगे तो भाई ये चीज आपको ऑलरेडी पता था कि कौन खिलाड़ी किसके कारण से अपना विकेट फेंकता, जो मैं आपको एक एक चीज बताते चल रहा हूँ। फिर यहाँ पर से एस इस्लाम के सामने तेईस बॉल चौबीस रन दो बार विकेट। अमेलिया केर के सामने छब्बीस बॉल जीरो रन एक बार विकेट। एलिस पेरी का देख ले तो अमेलिया केर के सामने छियासठ बॉल तिरसठ रन तीन बार विकेट। एस इस्लाम के सामने चौवालीस बॉल चौंतीस रन और साथ में दो बार विकेट फेंकिए। सोफी डिवाइन का देख लिए साइका इसाक के सामने चौदह बॉल पंद्रह रन दो बार विकेट। नेट साइबर ब्रांड के सामने चालीस बॉल पैंतालीस रन और साथ में यहाँ पर से दो बार विकेट। अमेलिया केर के सामने तैंतीस बॉल उनचास रन और साथ में एक बार विकेट फेंकिए। अब देखते हैं यहाँ पर से ऋचा घोष का। ऋचा घोष के अकॉर्डिंग आ जाए एच कौर के सामने दस बॉल दो दस रन और साथ में यहाँ पर से दो बार विकेट फेंकिए। अब फाइनली देखते हैं कि अपने टीम में मैंने किन किन खिलाड़ियों को पिक किया, टीम का कॉम्बिनेशन क्या होना चाहिए किस रेशियो में। तो देखो मुंबई इंडियंस वुमेन्स की तरफ से छह खिलाड़ी को पिक किया हूं और यहाँ पर से बात करते हैं बेंगलोर वुमेन्स की तरफ से तो पांच खिलाड़ी को अपनी टीम में लेकर के चला, यानी टीम का रेशियो की बात करोगे तो छह अनुपात फाइव का रेशियो रहने वाला अपना टीम का कॉम्बिनेशन। विकेट कीपर में सबसे पहले मैं जो पिक किया हूँ वाई भाटिया, फिर यहाँ पर से ऋचा घोष। बैटिंग में आ जाते हैं हरमनप्रीत कौर, एस मंदना और लॉन्डर्स में देखते हैं एलिसा पेरी को पिक किया हूँ, Hayley Matthews, Nat Sciver Brunt. फिर यहाँ पर से देखते हैं सोफी डिवाइन, अमेलिया केर, फिर यहाँ पर से देखते हैं एस मोनी लेक्स को टीम में लिया हूँ। बॉलिंग में आ जाता है एस स्लैम को सिर्फ बॉलिंग से फेंका हूँ। कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी की बात करोगे तो नेट साइबर ब्रांड को कैप्टन और वाइस कैप्टन हैली मैथ्यूज को वाइस कैप्टन बना करके चल रहा हूँ। अब देखो इसमें मैं जो भी चेंज करूंगा, जो भी चेंजेस करूंगा फाइनल टीम में आपको कहाँ पर बताऊंगा, तो भाई फाइनल टीम जो आपको देखने को मिलेगा हमारे टेलीग्राम चैनल पर ही। तो लिंक बता दिया हूँ कहाँ पर है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स में भी जाओगे तो टॉप पर पिन कर जाओ, जहां से आप क्या कर सकते हो बड़े आसानी तरीके से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। तो फटाफट से आ जाओ टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो। और साथ में मैंने आपको एक एक प्लेयर्स के बारे में बता दिया हूँ, कौन कौन सा प्लेयर्स इंपॉर्टेंट होगा, कौन सा प्लेयर्स को अपनी टीम में होना चाहिए, कौन सा प्लेयर्स को अपनी टीम से ड्रॉप करना चाहिए, एक एक चीज मैंने आपको पूरा बारीकी से बता दिया हूँ। तो भाई आप एक टीम क्रिएट करो या दो टीम क्रिएट करो या दस या बीस टीम आप अपने अनुसार क्रिएट करोगे तो आप खुद का एक बेहतरीन से बेहतरीन टीम बना सकते हो। तो जब भी टीम बनाना, मैं आप लोग से रिक्वेस्ट करता हूं कि भाई खुद का टीम बनाना। और देखो वीडियो अच्छा लगा होगा तो जाते जाते इतना ही बोलूंगा कि वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर से ओपन कर देना, ताकि जब भी मैं कोई नेक्स्ट टाइम वीडियो अपलोड करूंगा तो वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक के जाएगा। तो मिलते हैं फिर एक नए और फ्रेश वीडियो के साथ हम सभी लोग।